नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से। मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। आप देख रहे हैं indianterracegardeningart और साथ ही देख रहे हैं हार्वेस्टिंग जो मेरे श्रीमान जी कर रहे हैं। इस साल मैंने हार्वेस्टिंग के बहुत सारे वीडियो डाले हैं और वो मैं इसलिए भी डालती हूँ ताकि जो लोग नए हैं उन्हें विश्वास हो कि सच में हो सकती है हार्वेस्टिंग। छत पे अच्छी सब्जियाँ होती हैं यदि आप थोड़ी सी जानकारी के साथ करते हैं और जुड़े रहे मुझसे, तो मुझे तो देखिए बहुत शौक है और मैं हर हर चीज़ आपसे साझा कर रही हूँ। तो उस उसी क्रम में हम बात करते हैं कि अब बरसात जाने के बाद हम क्या तैयारी कर लें गार्डनिंग के लिए, नई फसल के लिए, सब्जियों, ठंड की सब्जियां लगाने के लिए क्या-क्या तैयारी कर लें, वो तो हम बात करेंगे ही। आप साथ में आप हार्वेस्टिंग देखते जाइए और चलिए करते हैं काम की बातें। तो जो सबसे पहला काम है, सितंबर का आखिरी सप्ताह है ये। उम्मीद है कि सितंबर बीतते बीतते बरसात बंद हो जाएगी। वैसे हमारे यहाँ आज भी बहुत तेज़ पानी गिरा है और उसमें नुकसान ये हुआ है कि बरसात बहुत होती है तो हम विंटर वेजिटेबल्स के सीड नहीं डाल पाते। पौध उगाने के लिए एक ऐसी जगह चाहिए जो छायादार हो और सनलाइट भी आए। तो इसके लिए जो प्रोफेशनल नर्सरीज होती हैं वो पॉली हाउस बनाती हैं। और मैं इसलिए भी चिंता नहीं कर रही हूँ कि मैं बीज नहीं डाल पाई हूँ, तो मुझे पता है हमारे यहाँ पॉली हाउस है, गवर्नमेंट नर्सरी है, हमको रेडी पौध भी मिल जाएगी। लेकिन इसके बावजूद भी मैं आने वाले वीडियोस में अपना पौध डालते हुए भी वीडियो डालूँगी, क्योंकि हम पौध भी जो लगाते हैं वो किस्तों में लगाते हैं, एक दिन में ही सारे बगीचे में नहीं लगा देते हैं। किस्तों में लगाने से हमें लगातार सब्जी मिलती रहती है। तो मैं पौध के लिए कैसे मिट्टी बनाऊँ इस पर भी वीडियो डालूंगी और पौध कैसे डालते हैं, बीज कैसे, सीड सोइंग कैसे करते हैं उस पर भी वीडियो डालूंगी। अभी हमें क्या कर लेना है, इस सबसे पहले हम पौध डालेंगे तो हमारी 20 से 25 दिन में पौध तैयार हो जाती है। 25 दिन तो लग ही जाते हैं, 25 से 30 दिन लग जाते हैं, खास करके गोभी, पत्ता गोभी, इनकी, बैंगन टमाटर की, टमाटर की थोड़ी जल्दी हो सकती है। तब तक के लिए हमें मिट्टी तैयार करना है। अब हमारे इन गमलों में तो पहले से ही पौधे लगे हैं, देखिए मेरे यहाँ लगे हैं, तो मैं जो जो काम कर रही हूँ वो भी मैं साझा करूँगी, साथ में जो मैं नहीं भी कर पा रही हूँ वो भी मैं आपको बता रही हूँ कि यदि आपके पुराने पौधे, जो गमलों में पौधे लगे हैं और वो पुराने बेजान से हो गए हैं, उनमें फ्रूटिंग हो रही है लेकिन बहुत कम हो रही है, तो फिर लालच नहीं करना, क्योंकि हमको अब नई मिट्टी तैयार करना है। यदि आपके पास, आपके यहाँ कोई नर्सरी है और अगर आपको तैयार पौध मिल जाती है तो सबसे अच्छा ऑप्शन है। ये देख लीजिए गुआवा, अमरूद, इसमें से पाँच छः फल लगे इस साल, पर मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाई। छत पे आते थे, पका हुआ फल देखा और तोड़ के खा लिया, तो कभी कैमरे के उसमें नहीं आया। आज ये आखिरी फल था जो मैंने आपको दिखाया। कितनी अच्छी हार्वेस्टिंग हुई है देखिए।
तो हाँ, अब सबसे पहले तो हम पॉट खाली कर लें। उसके बाद यदि पॉट आपके सीमेंट या मिट्टी के हैं तो कोशिश करें कि उन्हें धोकर एक बार धूप में रख दें। जो मिट्टी आप खाली करें उसे फैला दें पतली लेयर छत पर, ताकि उसको भी सनलाइट हो। इसको हम स्टरलाइज करना कहते हैं। तो मैं कह सकती हूँ कि मिट्टी को स्टरलाइज कर लें, पॉट को स्टरलाइज कर लें। खाद जो आपने बरसात के बाद यदि नहीं खरीदी है तो गोबर की खाद अच्छी मिलती है। बरसात में जैसे ही सूखता है जो उनका गोबर की जगह, तो गली हुई सड़ी हुई खाद मिलेगी, उस खाद को लाएं, नहीं लाई है तो। और यदि आपके उसमें स्टोर रूम में खरीदी हुई रखी है तो भी उस खाद को भी फैलाएं और 80% तक, मतलब पूरी ड्राई नहीं करें, खाद को पूरी ड्राई नहीं करते, मिट्टी को भी पूरा ड्राई नहीं करते हैं, लेकिन हल्की हवा, हल्की धूप, ताकि उसमें फंगस या कोई भी ऐसे रोग जो कि नमी से पनपते हैं वो ख़त्म हो जाए। और ये मिट्टी तैयार करके, मिट्टी तैयार कैसे करते हैं मेरे चैनल पर आपको वीडियो मिल जाएंगे, आप देखना। नहीं होगा तो मैं ढूंढ के लिंक दूंगी और नहीं दे पाए तो आप देख लेना। तो उस मिट्टी को पूरे तरीके से तैयार करके आप रख सकते हैं। उसमें थोड़ी सी चूना, थोड़ी सी नीम खली और गोबर खाद मिला के रेडी करके रेडी पॉटिंग मिक्स बोरी में भर के रख दें, ताकि जिस दिन आपकी पौध मिल जाए अचानक मार्केट में, पौध मार्केट में भी बहुत मिलती है, हमारे यहाँ तो गवर्नमेंट नर्सरी में बहुत मिलती है, और नहीं तो मैं अगले वीडियो में बताऊंगी आपको पौध डालना है तो आप डाल सकते हैं। ये देखिए हमने बेलों को काटना छाटना शुरू कर दिया है। और इन ड्रम्स के साथ अब हम क्या करेंगे, एक साथ ना हमने सब्जी लगाई थी ना हम एक साथ खाली कर सकते हैं। अभी देखिए हमने लॉन्ग बीन की फलियां हटाई हैं क्योंकि उनकी फ्रूटिंग कम हो गई थी और उसमें कीड़े भी बहुत लग रहे थे। ये जो गार्बेज निकल रहा है इसको भी स्टरलाइज करेंगे, सनलाइट दिखाएंगे। पिछली बार एक कमेंट आया था कि आपने गीला कचरा इसमें गमले में भर दिया तो क्या पौधे को नुकसान तो नहीं होगा। जब हम गीला कचरा भरते हैं तो ये डीकम्पोज होने के क्रम में कुछ गैसेस रिलीज होती हैं जो कई बार पौधे को नुकसान करती हैं, ये सच है। पर मेरा वो कचरा हाफ ड्राइड था और वो काफ़ी नीचे की लेयर में था, बहुत ऊपर मिट्टी थी और हमने उसमें सेंसिवेरिया लगाया था। तो उम्मीद है कि ऐसा कोई नुकसान नहीं होगा। मेरा असल में अनुभव बहुत है, आप अगर नए हैं तो आप सुखाकर ही डालें, न लें, क्योंकि मैं उसको मैनेज कर पाती हूँ। आप अगर नहीं कर पाते हैं तो आप इन बेलों को भी स्टरलाइज करें, गोबर खाद स्टरलाइज करें, मिट्टी स्टरलाइज करें, बेलों को स्टरलाइज करें और हो सकता है तो मिट्टी तैयार करके बोरी में रख दें और हम सितंबर से अक्टूबर तक बीज डाल सकते हैं। और बीज नहीं डाले हों तो बीज डाल दें। बीज कैसे डालते हैं, मिट्टी कैसे तैयार करते हैं, बीज डालने के लिए, पौध डालने के लिए कैसे तैयार करते हैं, इससे संबंधित मैं अभी एक दो चार दिन में ही ये वीडियो भी डालूंगी। अपने ड्रम में मैं क्या करने वाली हूँ, देखिए ऊपर तक ओवरलोडेड हो रहे हैं, भरे हैं। वो इसलिए कि इन बेलों पे मैंने आपको बताया था मैं हर पंद्रह दिन में ऊपर से किलो दो किलो मिट्टी डाल देती थी खाद युक्त, ताकि बेलों को नई मिट्टी डालने से पूरा पोषण मिलता रहे, तभी तो इनमें इतनी फ्रूटिंग हो रही थी। अब ये मिट्टी का मैं क्या करूँगी, क्योंकि ये तो बहुत भरा हुआ है तो मैं इसको चार चार पाँच पाँच इंच खाली करूँगी, बल्कि और ज़्यादा खाली करूँगी। यदि आपके पास सुविधा है तो आप पूरा ड्रम पलट के पूरी मिट्टी स्टरलाइज कर लें तो सबसे अच्छा है। अब मेरे बहुत सारे ड्रम हैं और इतना अगर नहीं कर सकते हैं तो मैं इन्हें कुछ दिन खाली छोड़ूंगी, तो ये मिट्टी अपने आप सनलाइट के कांटेक्ट में आएगी, साथ ही इस मिट्टी को थोड़ा ब्रेक मिलेगा। ऊपर की चार पाँच इंच मिट्टी मैं निकालूंगी, बाकी की ड्रम में ही छोड़ दूंगी और उस मिट्टी को हटाकर ऊपर के चार पाँच इंच लेयर में मैं नई मिट्टी भरूंगी। ऐसा इसलिए करूंगी कि पुरानी मिट्टी ने जो है ना इतनी सारी बेलों को खाना दिया है तो ये अब उतनी पौष्टिक नहीं है। इसमें मैं थोड़ी सी नई मिट्टी मिला दूंगी और इसकी पुरानी मिट्टी को उठा के मैं स्टोर रूम में रख दूंगी, वो मिट्टी बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। दो महीने ढाई महीने का ब्रेक दूंगी उसको, फिर उसमें गोबर खाद मिलाऊंगी, सूखे पत्ते ऑर्गेनिक मटेरियल मिलाकर वो मिट्टी फिर से यूज हो जाएगी। जो बड़े वाले लंबे ड्रम हैं, कुछ ऐसे गमले हैं जो खाली हो गए, सबको पलट के मैं एक जगह स्टोर कर देती हूँ। उस मिट्टी को स्टरलाइज करती हूँ और स्टोर करके बोरी में भर के रख लेती हूँ अपने स्टोर में। फिर जब जिस पॉट को भरना होता है उसमें से दो तगाड़ी मिट्टी निकालती हूँ, उसमें तुरंत गोबर का खाद मिलाती हूँ। खाद भी आपको बताया स्टरलाइज्ड होता है, और फटाफट मिट्टी रेडी करके फिर से यूज़ कर लेती हूँ। तो बस बरसात ख़त्म होते ही आपको मिट्टी पर काम करना है, आपके पॉट स्टरलाइज करना है। पौध नहीं डाली है तो पौध डाल दें, बीज नहीं खरीदे हैं तो अभी खरीदना है। यदि आप पौध नहीं उगा पाते, थोड़ा सा भी आपका ज्ञान कम है, तो आप सरकारी नर्सरीज में, प्राइवेट नर्सरीज में जाएं, आपको पौधे मिल जाएंगे। उम्मीद है कि अच्छा लगा होगा वीडियो, और अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब तो मुझे कर ही लें। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।